Audio Jungle.
प्यारे दर्शकों, UNIQUE समाचार में आपका स्वागत है। अब तक की बड़ी समाचार। योगी आदित्यनाथ बोले, 24 घंटे में ही सुलझ जाएगा राम मंदिर विवाद। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अयोध्या मुद्दे को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने इस मसले को 24 घंटे के भीतर निपटाने का दावा किया है। उनका कहना है कि राम मंदिर मसले पर लोगों का धैर्य समाप्त हो रहा है और सुप्रीम कोर्ट इस विवाद पर जल्द आदेश देने में असमर्थ है। उन्होंने कहा, इसे हमारे हवाले कर देना चाहिए और 24 घंटे के भीतर इसका समाधान हो जाएगा। योगी आदित्यनाथ से जब पूछा गया कि क्या वह अयोध्या मसले का समाधान बातचीत से करेंगे या डंडे से, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, पहले अदालत को मसले को हमारे हवाले करने दीजिए। आदित्यनाथ ने कहा, मैं अब भी अदालत से विवाद का निपटारा जल्द करने की अपील करूंगा। इलाहाबाद हाईकोर्ट की पीठ ने 30 सितंबर 2010 को भूमि बंटवारे के मसले पर आदेश नहीं दिया, बल्कि यह भी स्वीकार किया कि बाबरी ढांचा हिंदू मंदिर या स्मारक को नष्ट करके खड़ा किया गया था। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने हाईकोर्ट के आदेश पर खुदाई की और अपनी रिपोर्ट में स्वीकार किया कि बाबरी के ढांचे का निर्माण हिंदू मंदिर या स्मारक को नष्ट करके किया गया था। मुख्यमंत्री ने कहा, टाइटल का विवाद अनावश्यक रूप से जोड़कर अयोध्या विवाद को लंबा खींचा जा रहा है। हम सुप्रीम कोर्ट से लाखों लोगों की संतुष्टि के लिए जल्द से जल्द न्याय देने की अपील करते हैं ताकि यह जन आस्था का प्रतीक बन सके। अनावश्यक विलंब होने से संस्थानों से लोगों का भरोसा उठ जाएगा। उन्होंने कहा कि जहां तक लोगों के धैर्य और भरोसे की बात है तो अनावश्यक विलंब से संकट पैदा हो रहा है। योगी आदित्यनाथ ने कहा, मैं कहना चाहता हूं कि अदालत को अपना जल्द फैसला देना चाहिए। अगर वह ऐसा करने में असमर्थ हैं तो वह मसला हमें सौंप दें। हम राम जन्मभूमि विवाद का समाधान 24 घंटे के भीतर कर देंगे। हम 25 घंटे नहीं लेंगे। उनसे जब पूछा गया कि केंद्र सरकार ने अध्यादेश क्यों नहीं लाया, तो उन्होंने कहा कि मामला विचाराधीन था। उन्होंने कहा, संसद में विचाराधीन मसलों पर बहस नहीं हो सकती है। हम इसे अदालत पर छोड़ रहे हैं। अगर अदालत ने उन्नीस सौ चौरानवे में केंद्र सरकार द्वारा दाखिल हलफनामे के आधार पर न्याय दिया होता तो देश में अच्छा संदेश जाता। उन्होंने कहा कि सवाल चुनावों में फायदे या नुकसान का नहीं है, लेकिन यह देशवासियों की आस्था का सवाल है। आदित्यनाथ ने कहा कि कांग्रेस इस समस्या की जड़ में है और वह इसका समाधान होने नहीं देना चाहती है। उन्होंने कहा, अगर अयोध्या विवाद का निपटारा हो जाए और तीन तलाक पर प्रतिबंध लागू हो जाए तो देश में तुष्टिकरण की राजनीति हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। धन्यवाद।